हेलो हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे एकदम Bombay style market जैसी नमकीन। वो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो हम यहाँ पे बनाते हैं नमकीन। तो एक बर्तन लेंगे, उसमें लेंगे दो कप बेसन, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, फिर लेंगे हम जीरा हाफ़ टेबल स्पून, आमचूर पाउडर। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें दो चम्मच हम ऑयल, रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आपको घी या तेल नहीं डालना है। इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं, ये हमारी मुट्ठी में कवर हो जाना चाहिए। इसे ऐसे मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें पानी डाल के इसका टाइट डो बना लेंगे। तो हमारा डो यहाँ पर बन के रेडी हो गया है। अगर आपका डो आपके हाथों से चिपके तो इस पर थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको गूँथ लें। आपको आटा टाइट ही लगाना है। तो यहाँ पर हम अब लेंगे अपनी नमकीन बनानी मशीन। आपके पास जैसी भी मशीन हो आप वैसी ही लें। तो मेरे पास ऐसी मशीन है तो मैं ये मशीन लूँगी। इसमें हम थोड़ा सा अंदर ऑयल या घी लगा कर इसको ऑयलिंग कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे दोनों साइड ऑयल लगा लिया है। अब यहाँ पे मैंने दो नंबर का साँचा लिया है। आपको जैसी नमकीन बनानी है, पतली, मोटी, आप उसी नंबर का साँचा लें। तो यहाँ पर मैंने साँचा को अच्छे से लगा लिया है। फिर हम इसे सिलेंडर शेप में करके अब इसके अंदर डालेंगे। तो इसको अच्छे से नीचे प्रेस करें, जो कि अच्छे से हम मशीन को बंद करें तो ये बहुत अच्छे से मशीन बंद हो जाए और नमकीन की फ्लिप्स अच्छे से निकल कर आए। तो आप देख सकते हैं अच्छे से बंद हो गई है और नमकीन किस तरह से निकल के आई है आप देख सकते हैं एकदम पतली। तब हम लेंगे ऑयल। हमने यहाँ पे एक पैन में ऑयल गरम कर लिया है। अब हम इसमें मशीन को प्रेस करके नमकीन को एक ही साइड में आपको नमकीन को करना है। तो आप देख सकते हैं मेरी पहली नमकीन की लेयर्स ऐसी आई हैं। तो आप इसे तेल ऊपर डाल डाल कर अच्छे से सेक लें गोल्डन ब्राउन होने तक। आप इसको ब्राउन ना करें। तो आप देख सकते हैं मेरी यहाँ पे ये नमकीन बन गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे, दूसरी नमकीन को डालेंगे। आपको एक ही साइड में मशीन को चलाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी नमकीन दोबारा से बन गई है एंड राउंड शेप में कितनी अच्छी बनकर आई है। इसके ऊपर तेल डाल डाल कर इसे अच्छे से फ्राई कर लें।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ये नमकीन भी सिक गई है। अब हम यहाँ पे मूँगफलियों को डीप फ्राई कर लेंगे। मूँगफलियों को आपको डीप फ्राई ही करें, उससे टेस्ट अच्छा निकल कर आएगा। अब आप इसे टिश्यू पेपर पे निकाल के रख लें। यहाँ पे मैंने चने और मूंग की दाल भिगो के रात में रखी ही थी, फिर उसे सुखाने के बाद यहाँ पे मैंने डीप फ्राई की है। आपके पास जैसी छलनी हो उसमें डीप फ्राई करें। फिर यहाँ पे मैंने करी लीव्स ली हैं तो उसे भी डीप फ्राई किया है। तो यहाँ पर हम लेंगे हम एक बाउल, उसमें नमकीन को क्रश करेंगे। ये नमकीन ऐसी भी अच्छी लगती है। आप इसे Bombay style में बना रहे हैं तो इसमें मूंगफली और दाल डालकर ही बनाएं। तो ये नमकीन अच्छे से क्रश हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे मूंग और चने की डीप फ्राई दाल। उसके बाद हम लेंगे हमारी डीप फ्राई मूंगफलियाँ, करी लीव्स। इसके ऊपर डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर, नमक, आमचूर पाउडर, चाट मसाला। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च स्किप ही करें। इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप सर्व करें एंड कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैसी लगी। Thanks for watching my video and subscribe for more new recipes.